हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है आज की Doubtnut की क्लास में। तो बच्चा लोग, आज हम समझने वाले हैं Understanding Quadrilaterals, ठीक है। यानी कि आखिर आज हमने देखो ये टॉपिक्स आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया है, लेकिन अब हम करने वाले हैं इसके क्वेश्चंस, और क्वेश्चंस भी कौन से बच्चा लोग, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है किसके, RD Sharma के, ठीक है। RD Sharma की आप सभी बुक फॉलो करते हैं बच्चा लोग, ठीक है। तो इसी के कुछ बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैं आप लोगों को आज कराने वाला हूं, तो बिल्कुल अच्छे से तैयार रहो, बिल्कुल अच्छे से रेडी रहो और इस वीडियो को लाइक जरूर कर दो, ठीक है ना। जरूर इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ, इसको जरूर शेयर करो कि जिससे कि सभी को ये चीजें सीखने को मिले कि आखिर RD Sharma के कौन-कौन से क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है बच्चा लोग। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आप लोगों के साथ, आप लोग की अनाउंसमेंट के साथ, ठीक है, कि कक्षा 8 का इंग्लिश मीडियम का जो बच्चा लोग वीआईपी कोर्स है वो शुरू हो चुका है, ठीक है। और इस वीआईपी कोर्सेज में आप लोग क्या मिलने वाला है इस बच्चों, इस वीआईपी कोर्सेज में आप लोग की सभी की सभी क्लासेस रिकॉर्डेड रहने वाली हैं और आप लोगों को प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे आप लोग के टीचर्स द्वारा, ठीक है। साथ ही साथ प्रॉपर होमवर्क दिया जाएगा आप लोग को, डेली का daily homework, proper time table होगा जिसके अकॉर्डिंग ही आप लोग की क्लासेस चलने वाली है। टेस्ट होंगे आप लोग के, वीकली टेस्ट हुआ करेंगे जो कि आप लोग के पूरे वीक का रिवीजन करने में आप लोग की हेल्प करेंगे बच्चा लोग। साथ ही साथ आप लोग को एनसीईआरटी सॉल्यूशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो जान लेते हैं ये कोर्स क्यों बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को टॉप टीचर्स पढ़ाने वाले हैं, ठीक है, जिन्होंने बेस्ट रिजल्ट्स दिए हैं। साथ ही साथ आप लोगों के हर एक डाउट को क्लियर किया जाएगा बच्चा लोग, ठीक है। तो ये, ये सभी रहने वाले हैं आप लोग के teachers, science teachers and math teachers. तो बच्चा लोग बात कर लेते हैं कि जो कि प्रीवियस ईयर के बेस्ट रिजल्ट्स हैं, और साथ ही साथ आप लोगों को बता दूं more than 100 students got 85% marks, ठीक है। और साथ ही साथ आखिर आप लोग के डाउट्स का सफाया कैसे होगा, तो बच्चा लोग Doubtnut है नंबर 1 इंस्टीट्यूट डाउट सॉल्विंग के क्षेत्र में, जहां पर आप लोगों को प्रॉपर होमवर्क दिया जाएगा, नोट्स दिए जाएंगे और आपके टेस्ट होंगे, और इसमें दिए जाने वाले आपके हर एक क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी जरूर आप लोगों को प्रोवाइड किया जाएगा। तो भैया क्लासेस चाहे क्लास के टाइम पर देखें या फिर बाद में, होगा आपके हर एक डाउट का पूरी तरीके से सफाया। और अगर आप लोगों को कोई भी डाउट आता है तो आप लोग क्या करते हो, आप लोग जाते हैं Doubtnut App पर, जहां से उस डाउट को स्कैन करके आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ फाइंड सॉल्यूशन पर टैप करते हैं, विद इन 5 सेकंड्स आप लोगों को अपने डाउट का सॉल्यूशन मिल जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ भाई आप लोग के जो भी होमवर्क दिया जाता है उसमें दिए जाने वाले हर एक क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन भी अवेलेबल होता है, ठीक है। और जैसे कि अगर आप लोग क्लास के दौरान कोई भी डाउट्स आते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस बच्चे ने डाउट पूछा है और वो भी हैशटैग डाउट करके, ठीक है, तो इस डाउट को भी पूरी तरीके से सॉल्व कर दिया जाता है, ठीक है, आप लोगों के टीचर्स द्वारा।
तो बच्चा लोग अगर आप लोगों को इस कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए देन आप इस नंबर पर मिस कॉल कर सकते हैं। नंबर क्या है भाई? Zero one two four seven one five eight two five zero. तो चलिए बच्चा लोग जल्दी से बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में, साथ ही साथ पोल पर कि क्या आप क्लास 8 वीआईपी कोर्स ज्वाइन करना चाहेंगे। जो जो बच्चे ज्वाइन करना चाहते हैं जरूर कमेंट सेक्शन में लिखें कि हाँ सर हम इंटरेस्टेड हैं, ठीक है, जरूर बताएं मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से जल्दी। तो चलिए बच्चा लोग स्टार्ट करते हैं आप लोगों की क्विज के साथ। बहुत ही छोटी सी क्विज होने वाली है, थोड़ी सी इंफॉर्मेटिव होने वाली है, बहुत आराम से आप लोगों को ये सारी की सारी चीजें पता है, ठीक है। तो हम स्टार्ट करेंगे आप लोगों की क्विज के साथ। तो चलिए बच्चा लोग जल्दी से अच्छे से तैयार हो जाओ। आप लोगों के सामने आने वाला है क्विज का पहला प्रश्न जो कि ये रहा। क्या कह रहा है बच्चा लोग? ये कह रहा है कि the sum of the angles of a quadrilateral is. बहुत ही simple question. The sum of the angles of a quadrilateral is, क्या होता है बच्चों लोग? Option number A 260 degree, option number B 360 degree, option number C 460 degree या फिर ऑप्शन नंबर डी 160 डिग्री। जल्दी से जल्दी बताएं मुझे आखिर कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। Option number A, option number B and option number C and option number D. चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ये रहा आप लोगों के सामने, कह रहा है अ क्वाड्रिलेटरल हैज साइड्स, ठीक है, कितनी साइड्स होती है बेसिकली क्वाड्रिलेटरल में, किसी भी क्वाड्रिलेटरल के अंदर? Option number A 3, option number B 4, option number 5 C, option number C 5, option number D 6। तो जल्दी से जल्दी बचाएं बच्चा लोग, बिल्कुल जल्दी से बताइए कि आखिर कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है, जल्दी से जल्दी। चलिए बच्चा लोग आते हैं आपके पहले क्वेश्चन पर। क्या कहता है अभी, the sum of the angles of a quadrilateral. Basically quadrilateral क्या होता है? कुछ भी जिसके अंदर ऐसे फोर साइड्स होती हैं, ठीक है। और आप जानते हो किसी भी क्वाड्रिलेटरल के ऑल फोर एंगल्स का जो सम होता है वो कितना होता है? 360 डिग्री, यानी कि option number B is the correct option. Next आपको पता ही लग गया, a quadrilateral has only four sides. चीजें क्लियर हो गई। तो चलिए बच्चों लोग आते हैं आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर, जिसमें कि पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। ध्यान से देखना बच्चों लोग, आप लोग के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसमें पहले कह रहे हैं कि in figure the bisector of angle A and angle B meet at point P if angle C and if angle C which is 100 degree and angle D is 50 degree, the measures of angle APB। आपसे पूछ रहा गया बच्चों लोग APB, यानी कि ये एंगल पूछा जा रहा है। क्या पूछा जा रहा है? एंगल APB पूछा जा रहा है। तो निकाल लेते हैं जरा, देखिए बेहद आसान से। आपके पास क्या दिया हुआ है? आपके पास दिया है angle C and angle D which is 100 degree and 50 degree, ठीक है। आप लोग देखो बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हो किसी भी क्वाड्रिलेटरल के ऑल फोर एंगल्स का सम कितना होता है बच्चा लोग? 360 डिग्री। तो यहां पर क्या लिख सकता हूं मैं? Angle A plus angle B plus angle C plus angle D which is equals to 360 degree. Angle C and angle D की वैल्यूज आप लोगों के सामने है, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन एंगल ए और एंगल बी की वैल्यूज आप लोगों के सामने नहीं है, ठीक है। तो आप लोग क्या करो, पहले एंगल ए और एंगल बी निकाल लेते हैं। Angle A plus angle B, angle C कितना है भाई आपके पास सामने 100 डिग्री, एंड एंगल डी कितना है भाई 50 डिग्री। तो यहां से angle A plus angle B ये आ जाएगा, ठीक है। तो निकाल लेते हैं angle A plus angle B कितना होता है भाई 150, 150, और ये इधर क्या हो जाएगा 360 माइनस 150। तो 360 माइनस 150 कर दो तो angle A plus angle B आ जाएगा आप लोगों के पास में 210 डिग्री। कितना आ जाएगा बच्चा लोग 210 डिग्री। और ये हो जाएगी आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। क्या हो जाएगी इक्वेशन नंबर फर्स्ट। यहां तक कोई दिक्कत? डेफिनेटली किसी को भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब क्या ले रहा हूं, अब मैं ले रहा हूं इन ट्राइंगल ए पी बी में, क्योंकि बात तो यहीं की करनी है, क्योंकि अपने को निकालना है, अपने को निकालना है एंगल ए पी बी। क्या निकालना है बच्चा लोग, अपने को निकालना है एंगल ए पी बी, तो मुझको यही ट्राइंगल लेना पड़ेगा। तो मैं बात कर लेता हूं in triangle A P B, in triangle A P B. अब सीधा सीधा ध्यान से देखो, ये जो एंगल ए है, ये जो पी ए बी है, जो एंगल पी ए बी है और जो एंगल पी बी ए है, ये क्या है बेसिकली, ये basically bisector of angle A and angle B है। क्या है बच्चा लोग, bisector of angle A and angle B. चीजें क्लियर हो रही है? यानी कि ये वाला जो एंगल है आपका, ये क्या है, bisector of angle A, and ये वाला एंगल क्या है, ये वाला एंगल है bisector of angle B. Clear? तो आप लोग लिख सकते हो यहां पर हाफ ऑफ एंगल ए, मैं इसको डायरेक्टली लिख सकता हूं half of angle A plus half of angle B plus half of angle A, मतलब ये तो एंगल ए पी, ए पी बी पूरा का पूरा आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख सकता हूँ इन ट्राइंगल ए पी बी, आप बड़े ही आराम से लिख सकते हो हाफ ऑफ एंगल ए, ठीक है, half of angle A plus के हाफ ऑफ एंगल बी, ठीक है, आ रही बात सुन में, बल्कि रुको उसको जरा नेक्स्ट पर लिख लेते हैं, ये आप लोग के सामने यहाँ पर आ जाएगा इन ट्राइंगल ए पी बी में। नेक्स्ट में लिख लेते हैं हम यहाँ पर इन ट्राइंगल ए पी बी क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हाफ ऑफ एंगल ए, ठीक है, plus half of angle B plus angle A P B, ठीक है, और ये किसके इक्वल हो जाएगा 180 डिग्री, क्योंकि आप जानते हो अच्छी तरीके से जो ट्राइंगल होता है उसके जो आपके पास तीनों के तीनों एंगल होते हैं उनके एंगल का सम क्या होता है 180 डिग्री, ठीक है। तो half of angle A plus half of angle B is equal to angle A P plus angle B P B is equal to 180 degree. यहां से आप फाइंड कर लीजिए एंगल ए पी बी, तो ए पी बी कितना हो जाएगा 180 degree minus half of, half इसमें सभी में कॉमन आ गया, यानी कि angle A plus angle B.
और आप ऑलरेडी जानते हैं बच्चा लोग from equation number one, from equation number one angle A plus angle B कितना है, हर-, अ, 210 डिग्री, ठीक है। तो सीधा सीधा मैं यहां पर लिख देता हूं, यहां पर from equation one, from equation one क्या हो जाएगा, ये आ जाएगा आप लोगों के पास angle A P B is equals to 180 degree minus half of angle A plus B कितना है 210 डिग्री, ठीक है। तो आपके पास आ गया 180 डिग्री माइनस इसका हाफ कर लो कितना हो जाएगा 105 डिग्री, कितना हो जाएगा बच्चों लोग 105 डिग्री। तो यहां पर आप इन दोनों को ऐड कर दें, इनको सेपरेट कर दें, एंगल ए पी बी आपके पास आ जाएगा 75 डिग्री। कितना आ गया बच्चा लोग 75 डिग्री। चीजें क्लियर है यहां पर सभी को बहुत अच्छी तरीके से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन और भी ज्यादा आसान है। क्या कह रहा है, कह रहा है in quadrilateral A B C D, क्या कह रहा है बच्चा लोग, in quadrilateral A B C D C O and D O are the bisectors of angle C and angle D respectively. चीजें clear, angle C and angle D, ये पे क्या है बच्चा लोग, जो सी ओ है और जो डी ओ है ये angle C and angle D का क्या है, एक बाइसेक्टर है। आपसे प्रूव करने के लिए कह रहा है कि सी ओ डी यानी कि ये वाला पर्टिकुलर एंगल, ये C O D is equals to क्या आना चाहिए, half of angle A plus angle B. चलिए निकाल लेते हैं, बेहद आसान सी चीजें यहाँ पर भी, इस चीज को भी समझ ही लेते हैं, ठीक है। आप क्या जानते हो अच्छी तरीके से, अभी जस्ट इसी के जैसा क्वेश्चन हमने ऑलरेडी किया है, यानी कि कोई भी क्वाड्रिलेटरल है उसके सभी एंगल्स का सम क्या होगा 360 डिग्री। तो यानी कि angle A plus angle B plus angle C plus angle D which is equals to 360 degree. Clear. Then आपसे कहा जा रहा है क्या कि भाई आप क्या करो यहां पर angle A plus angle B, ठीक है, इसकी वैल्यूज निकालो, क्या हो जाएगा angle A plus angle B is equals to हो जाएगा 360 degree minus angle C plus angle D. और क्या करो आप दोनों तरफ का हाफ कर दो, क्या कर दो बच्चा लोग, दोनों तरफ का हाफ कर दो। Then क्या होगा आपके पास आ जाएगा, यहां पर जो टर्म बनेगी वो टर्म बनेगी कि half of angle A plus half of angle B is equals to इस पूरे का half, half of 360 minus angle C plus angle D. चीजें क्लियर। Then आगे देखो आप क्या लिख सकते हैं यहां पर, यहां पर लिख सकते हैं angle half of angle A plus half of angle B is equals to 180 degree minus half of angle C plus angle D. ये चीजें यहां तक क्लियर हुई कि नहीं हुई? ये इसको मान लीजिए आप बच्चे लोग इक्वेशन नंबर 1, क्या मान लो आप इसको इक्वेशन नंबर 1। अब आप आ जाओ इन ट्राइंगल ओडीसी, ठीक है, आ जाओ इन ट्राइंगल ओडीसी या फिर डीओसी ले लो, ठीक है, अब हम बात करते हैं यहाँ पर इन ट्रायंगल डी ओ सी। अब सेम वही चीज, सेम वही चीज, क्योंकि बच्चा लोग आपसे कहा जा रहा है कि यहाँ पर जो O D and O C है they are the bisector of angle D and angle C, ठीक है। देन क्या होगा, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब जो भी आपके पास ट्रायंगल है, ट्रायंगल के तीनों एंगल्स का सम कितना होता है 180 डिग्री। सेम वही चीज अप्लाई करो, ठीक है। तो क्या लिखोगे आप, आप लिखोगे एंगल, ठीक है, half of angle D plus half of angle C plus angle D O C या फिर सी ओ डी लिख सकते हो, दोनों एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, इज इक्वल्स टू 180 डिग्री। क्या हो जाएगा बच्चा लोग, is equals to 180 degree. Then आपने कुछ नहीं करना, आपने यहाँ पर सिंपल सिंपल वैल्यूज रखनी है। जरा देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एंगल सी ओ डी लिख लूं मैं इसको, क्योंकि सी ओ डी में प्रूफ करना है। तो angle C O D is equals to कितना हो जाएगा, 180 degree minus half of angle D plus half of angle C. अब जरा देखो, ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन ऑलरेडी कहीं ना कहीं देखा हुआ लग रहा है, ये देखा हुआ लग रहा है कि नहीं लग रहा? बिल्कुल लग रहा है। और ये लग रहा है आपकी इक्वेशन नंबर 1 में, जहां पर ऑलरेडी हो रहा है 180 degree minus half of angle C plus half of angle D. Same चीज, सेम एक्सप्रेशन यहां पर है। तो यहां पर मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं फ्रॉम इक्वेशन 1, फ्रॉम इक्वेशन 1, ठीक है, क्या हो जाएगा आप लोग के पास, सीधा आ जाएगा angle COD is equals to half of angle A plus half of angle B, ठीक है। तो यहां पर आप ऐसे भी लिख सकते हो COD is equals to, और करके लिख देता हूं, हाफ कॉमन आ गया, which is angle A plus angle B. तो बच्चा लोग अगर आप लोग को क्वेश्चन पूरे के पूरे समझ में आए हैं तो जरूर इस वीडियो को लाइक जरूर करें, ठीक है, और अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करते रहो बच्चा लोग, ठीक है ना, जिससे कि आप लोग सभी बच्चों को इस चीज की चीजें क्लियर हो जाए, ठीक है। तो बच्चा लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने, जरा देखिए कह रहा है P Q R S T U, ठीक है, इज अ रेगुलर हेक्सागन। ये बच्चा एक रेगुलर हेक्सागन है जिसमें कह रहा है आपको ईच एंगल फाइंड करना है of triangle P Q T. P Q T कौन सा है भाई? PQT ये पूरा का पूरा ट्रायंगल है, जहां पर आपको एंगल P भी फाइंड करना है, एंगल Q भी फाइंड करना है और एंगल T भी फाइंड करना है, ठीक है। अब जरा इस पूरे के पूरे हेक्सागन को देखकर क्या लग रहा है, इस पूरे के पूरे हेक्सागन को देखकर बच्चा देखो, आप देखो यहाँ पर पता लग रहा है कि आपकी जो टोटल, ठीक है, जो एंगल बनेगा वो क्या बनेगा, ठीक है, आपका सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स क्या आएगा, आपको पता है अच्छी तरीके से, फॉर्मूला होता है ना इसका, sum of interior angles of a regular hexagon. यहाँ पर क्या है, एक रेगुलर हेक्सागन है, ठीक है, और इसका सम ऑफ इंटीरियर एंगल्स का क्या बन जाएगा भाई, फॉर्मूला आप लोग अच्छी तरीके से जानते हो, which is n minus two into one eighty degree. क्या होता है? N minus two into one eighty degree, where n is, n is the number of sides. क्या होता है बच्चा लोग? N, n होती है नंबर ऑफ साइड्स। तो कुछ नहीं करना आपको, रखना है यहाँ पर six minus two into one eighty degree. तो आपके पास रहेगा फोर इंटू वन एट्टी डिग्री और ये हो जाएगा आप लोग के पास यहाँ पर सेवन ट्वेंटी डिग्री। कितना हो जाएगा? सेवन ट्वेंटी डिग्री। ये आ गया टोटल सम, इंटीरियर एंगल्स का पूरा का पूरा सम आ चुका है ये। लेकिन आपको यहाँ पर हर एक पर्टिकुलर एंगल फाइंड करना है, ठीक है, जैसे कि angle P, angle Q, angle R, angle S, angle T, ठीक है, इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पर पूरा का पूरा चेक करना है। चीजें समझ में आ गई? चीजें क्लियर हुई कि नहीं हुई? तो यानी कि क्या करना है, इसका, इसका सिक्स्थ पार्ट कट निकाल लो, ठीक है। आपको क्या निकाला, अगर उसको आपको ईच एंगल निकालना है तो यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, each angle of a, each angle of hexagon, ठीक है, कितना हो जाएगा बच्चे लोग? कुछ नहीं करना, सिक्स से डिवाइड कर दो सीधा सीधा, तो यानी कि 720 डिवाइडेड बाय 6 और आपके पास रहेगा कितना बच्चा लोग? 120 डिग्री। कितना आ जाएगा आपके पास? आ जाएगा यहाँ पर 120 डिग्री। किसी को कोई दिक्कत? डेफिनेटली कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब जरा आगे देखो, ये तो आ गया आपके पास हर एक एंगल, जो भी हेक्सागोन का हर एक एंगल है जो कि कितना आ रहा है 120 डिग्री आ रहा है, ठीक है, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं कोई भी एक ट्राइंगल, ठीक है, क्या कर लेते हैं, कोई भी एक ट्राइंगल ले लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर ले ले हम पीयूटी, इन ट्राइंगल पीयूटी में जब आप पीयूटी में देखोगे तो सभी के सभी एंगल्स का सम कितना होगा 180 डिग्री, ठीक है। और जो एंगल, ये जो आप जो साइड देखो, अगर मैं ट्रायंगल बात करूं पीयूटी में, देखो ये चीज आप लोग को समझ लो बहुत अच्छी तरीके से, क्योंकि ट्रायंगल पीयूटी जो है वो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है। क्या है बच्चा लोग? एक आइसोसेलेस ट्रायंगल, यानी कि इसकी ये साइड और ये साइड दोनों की दोनों बराबर है, और ये जो एंगल आ रहा है अपने पास, ये आ रहा है अपने पास 120 डिग्री। तो जब आप इन तीनों, ये जो तीनों के तीनों एंगल्स हैं, ये एंगल, ये एंगल और ये पूरा, यानी कि जब मैं बात कर रहा हूं in triangle PUT, in triangle PUT, तो आपके पास फाइनली क्या आएगा, आपके पास आएगा जो आपके पास, अ, पीयूटी है वो तो एंगल हो जाएगा 120 डिग्री, ठीक है। और आप यहां से आप एंगल निकाल सकते हो यूटीपी, क्या निकाल सकते हो बच्चा लोग, एंगल यूटीपी, जो कि आपके पास आ जाएगा angle UTP is equals to 30 degree. क्यों आएगा, चलो उसके पीछे रीजन है, मैं आपको लोगों को करके दिखा देता हूँ, कभी आप कहोगे सर पता नहीं क्या कर दिया एकदम से, ठीक है। यहां से देखो जरा ध्यान से, आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर जब ट्रायंगल पीयूटी में जाओगे तो यानी कि angle PUT plus angle UPT plus angle PTU is equals to 180 degree. कितना हो जाएगा 180 degree, where angle PUT is 120 degree. तो आप ये चीज पुट कर सकते हो। और मैं साथ ही साथ जो यूपीटी है ना उसको मैं यूटीपी लिख रहा हूं, because, because UT is equals to UP, सीधी सी बात है। देन इनके ऑपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, बिल्कुल। तो यानी कि एंगल, इसको लिख सकता हूं मैं बहुत ही आसानी तरीके से कि UTP प्लस क्या हो जाएगा एंगल यू टी पी, ठीक है, सीधी बात समझ में आ गई, इज इक्वल्स टू 180 डिग्री। तो यहां से आपके पास क्या होगा 180 माइनस 120 एंड एंगल यूटीपी कितना आ जाएगा, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं इस चीज को अब, इज इक्वल्स टू 30 डिग्री। चीजें क्लियर हो गई। अब चलिए जब देखो ध्यान से, यहां पर जब ये एंगल आपके पास 30 डिग्री आ चुका है, कौन सा मैं बात कर रहा हूं इस वाले एंगल की, ये एंगल आपके पास 30 डिग्री आ चुका है, ये एंगल आपके पास 30 डिग्री आ चुका है, ठीक है ना, ये दोनों के दोनों एंगल आपके पास 30 डिग्री आ चुके हैं। देखो अब आपको फाइंड करना है PQT में, क्या बात कर रहा हूं बच्चे लोग, PQT का हर एक एंगल फाइंड करना है आप लोगों को। क्या क्या फाइंड करना है, PQT का हर एक एंगल फाइंड करना है। तो कुछ नहीं कर रहा इसमें जरूरत तो कुछ बचा ही नहीं आपके पास। यहां पर आ जाएगा ऐसे ही RTS, ठीक है, सेम ये चीज हो जाएगी, ये भी एंगल कितना होगा 30 डिग्री, बल्कि आर, अच्छा सॉरी ये वाला नहीं, ये वाला एंगल, क्योंकि यहां पर भी क्या होगा, यहां पर भी सेम चीज होगा, क्योंकि एस आर और टी एस ये भी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल बनाएंगे तो ये भी बनेगा 30 डिग्री। अब जब ये भी 30 डिग्री, ये भी 30 डिग्री, ठीक है, तो ये जो पूरा बीच वाला एंगल आएगा, ठीक है, मैं कह रहा हूं ये जो पूरा बीच वाला एंगल है 30 30 कितना हो गया 60, आ रही बात में, और पूरा जो आपके पास एंगल होता है वो कितना होता है 180 डिग्री का। कितना होता है बच्चे लोग, 180 डिग्री का, ठीक है। तो यहां से चीजें समझ में आ गई। तो इस तरीके से आपके पास जो यहाँ पर पी टी आर, क्या कह रहा हूँ, पी टी आर जो कितना हो जाएगा आप लोग के पास यहाँ पर आ जाएगा ये पूरा का पूरा। अच्छा पहली बात तो ये पूरा का जो एंगल पूरा टी है ये वाला, ये है पूरा आप लोगों का 120 डिग्री का, ये वाला जो पूरा एंगल है ये कितने का है बच्चा लोग, ये पूरा का पूरा एंगल है 120 डिग्री का, जिस 120 में से अगर मैं 60 घटा दूं, ठीक है, जो कि ये वाले दोनों एंगल हो गए, ये प्लस ये, तो ये वाला बचेगा आपके पास जो कि कितना आएगा 60 डिग्री का आएगा। कितना आएगा 60 डिग्री, बिल्कुल सही बात, ठीक है। और यहां से आप लोगों के पास टीपीक्यू आ जाएगा, क्या आ जाएगा टीपीक्यू, जो कि ऑलरेडी हो जाएगा 120 में से, क्योंकि टोटल ये कितना है, ये है 120 टोटल, और इस 120 में से अगर मैं 30 घटा दूंगा तो मेरे पास यहां पर आ जाएगा 60 डिग्री। तो अब आपके पास 60 डिग्री, आपको बात करना था PQT में। अब जरा देखो एंगल P आ चुका है 60 डिग्री, ठीक है, ये चीजें समझ लें क्योंकि इस चीज को आप ऑलरेडी प्रैक्टिकली कर सकते हो, ठीक है। मैं यहाँ पर चीजों को आप लोगों को समझा रहा हूँ यहाँ पर अच्छे तरीके से। तो आपके पास P कितना आ गया, 60 डिग्री आ चुका है, ठीक है, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर, ठीक है, क्या कह रहा हूं मैं, सॉरी 60 कह रहा हूं, एक मिनट एक मिनट बच्चे लोग, 120 में से जब 30 जाएंगे आप लोगों के पास, क्योंकि ये पूरा का पूरा एंगल अपने पास है, जरा देखो यहाँ से, ये जो पूरा एंगल है ये है 120। अभी निकाला ना हमने ये सारी की सारी चीजें कि हेक्सागोन के जो भी हेक्सागोन है हमारा यहाँ पर रेगुलर हेक्सागोन, ठीक है, उसका हर एक एंगल 120 डिग्री का है। तो ये 30 निकल गया, तो ये कितना बचा, ये बचा सिर्फ और सिर्फ 90 डिग्री। अब ये 90 डिग्री है, यानी कि ये क्या है, सीधी सी बात है, ये 90 डिग्री प्रॉपर एक राइट एंगल ट्रायंगल है, है कि नहीं है, बिल्कुल सीधी सी बात है, ठीक है। तो भाई यहाँ से आ गया आपके पास 30 डिग्री, और आपको अगर निकालना है टी क्यू पी, क्या निकालना है बच्चा लोग, टी क्यू पी, और यहाँ से आप लोगों को बाकी का एंगल आ सकता है, ठीक है। तो चीजें यहाँ पर समझ में आई कि नहीं आई, देख लो आप लोग बड़े ध्यान से, मैं एक बार सारी की सारी चीजें वापस समझा देता हूँ। आपने क्या निकाला, पहले हर एक एंगल निकाला हेक्सागोन का, जो कि कितना आ रहा है 120 डिग्री का। फिर आपने निकाला यू टी पी, ठीक है, जो कि कितना आ रहा था, यू टी पी आ रहा था 30 डिग्री। जब ये 30 डिग्री तो एंगल एस टी आर भी कितना होगा, 30 डिग्री होगा। तो ये बचा हुआ एंगल कितना का हो जाएगा, 60 डिग्री का, इसमें कोई दिक्कत नहीं। फिर आपने निकाला U T T P Q, T P Q कैसे निकाला, टी पी क्यू हो गया आप लोगों के पास यू पी क्यू में से जो पूरा का पूरा यू पी क्यू है उसमें से यू पी टी माइनस कर दिया तो आपके पास 90 डिग्री ये आ गया, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं आपकी टी क्यू पी की, ठीक है, तो आपने लगाई एंगल सम प्रॉपर्टी। क्या लगाई बच्चा लोग, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाकर आपके पास ये जो पूरा का पूरा एंगल है, पूरा का पूरा 180 डिग्री है, ठीक है। अगर मैं बात करूं टी क्यू पी की तो ये पूरा का पूरा आएगा आपके पास 150 डिग्री का। कितना आएगा बच्चा लोग, 150 डिग्री, ठीक है। और ये वाला आ जाएगा आपके पास यहाँ पर 30 डिग्री, ठीक है। तो इस तरीके से एंगल टी आपके पास आ गया यहाँ पर 30 डिग्री, क्योंकि ये कितना हो जाएगा, ये भी 30 डिग्री हो जाएगा। और एंगल पी आ जाएगा आप लोगों के पास यहाँ पर नब्बे डिग्री, ठीक है, सीरियस में आ गई। और एंगल क्यू आ जाएगा, अच्छा 180 में से माइनस करना पड़ेगा ना, रुको रुको रुको, टी क्यू पी आएगा, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्चे लोग, यहाँ पर ये मिस्टेक है, ये जो एंगल ये आएगा, ये आपके ये आएगा आपके पास 60 डिग्री, ठीक है। तो सभी को चीजें क्लियर यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से। तो चलिए बच्चा लोग, बस आज के लिए अपन लोग इतना ही करेंगे, बाकी की चीजें अपन लोग करेंगे कल को। तब तक के लिए बच्चा लोग बाय।